आज हम लोग बनाएंगे बिना प्याज के बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मसालेदार सूरन की सब्जी। ये जो सूरन बोलते हैं ना, इन्हें जिमीकंद भी बोला जाता है। जिमीकंद इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये जो सूरन है ना, ये जमीन में रहती है, ये जिमीकंद, इसलिए इसे जिमीकंद कहा जाता है। तो चलिए हम लोग बनाते हैं मसालेदार बिना प्याज की जिमीकंद की सब्जी। शुरू करते हैं आज की मजेदार रेसिपी। नमस्ते, मेरा नाम Laxmi Majagahe है। चलिए बनाते हैं हम लोग जिमीकंद यानी सूरन की सब्जी। सूरन की सब्जी बनाने के लिए ये मैं करीब एक किलो के करीब ये सूरन है, ये काफी बड़ा है, ये देखिए आप देख सकते हैं। तो ये इस तरह से सूरन जो है ना वो रहती है, जिमीकंद बोला जाता है इसे। तो इसे सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, कट कर लेंगे, क्योंकि हम हम लोगों को तीन से चार लोगों के लिए सब्जी बनाने तो ये बहुत ज्यादा हो जाएगी, इसलिए मैं क्या कर रही हूँ, इन्हें कट कर रही हूँ। तो इन्हें कट कर ले हाफ, ये देखिए इस तरह से कट करना है। और आधी जो पोर्शन है ना, इन्हें हम लोग रख देंगे, बाद में बनाएंगे, और आधे पोर्शन को बनाएंगे। जो हम लोग आधे पोर्शन रखे हैं ना, उन्हें भी क्या करें, कट कर ले। ये देखिए इस तरह से कम से कम दो से तीन टुकड़ा इन्हें इस तरह से कट कर ले। कट करने के बाद में हम लोग क्या करेंगे, इन्हें पकाएंगे, मतलब कि इन्हें बॉईल करेंगे। जैसे आलू को किस तरह से बॉईल करते हैं उसी तरह से बॉईल करेंगे। उसके लिए क्या करें, एक कुकर ले, कुकर में ये जो जिमीकंद है ना कट किए हैं हम लोग ने, उन्हें डाले। इसमें ही कुछ खट्टा चीजें डालना पड़ता है, क्योंकि ये जो जिमीकंद है ना, ये बहुत ही मतलब कि खाने के बाद में खुजली होती है मुंह में, तो उस खुजली ना हो इसलिए क्या करते हैं, इनमें खट्टा चीजें डालते हैं इनमें, जब आप इन्हें पका रहे हो तब। तो ये मैं आम की जो खुला बोलते हैं ना, आम की खटाई डाल रही हूँ। आप चाहे तो अगर आपके पास में आम की खटाई नहीं है तो आप दही भी डाल सकते हैं बनाते वक्त, फ्राई करने के बाद में, या फिर इमली भी डाल सकते हैं, या फिर आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। ये मैं आम की खटाई डाली हूँ। इसमें ही पानी डालें कम से कम डेढ़ गिलास के करीब, और इनकी ढक्कन लगाकर इन्हें कम से कम एक सीटी आने तक पकने दें। जब तक कि हमारी जिमीकंद पक रही है तब तक हम लोग क्या करेंगे, एक मसाला तैयार करेंगे। मसाला तैयार करने के लिए गैस में एक पैन रखें, पैन को अच्छी तरह से गर्म होने दें। उसके बाद में हम लोग इनमें कुछ मसाले लिए हैं। मसालों में है जीरा है, लहसुन है, काली मिर्च, छो, छोटी इलायची, हरी इलायची, लौंग, कुछ लाल मिर्च लिए हैं, खड़े मिर्च और सूखी धनिया है। इसमें ही थोड़ा सा मेथी दाना है, मेथी दाना ऑप्शनल है। इसमें ही हम लोग लिए हैं अदरक। इन सबको डालें और इन्हें अच्छी तरह से भून ले। बहुत ज़्यादा लाल होने तक या फिर काला होने तक नहीं भूनना है, बस इनकी हल्का सा पानी जो है ना, मॉइस्चर वो निकल जाए, इस तरह से ही भूनना है। देखिए सभी मसालों में जो है ना वो कलर अच्छी तरह से आ गया है, भून गया है। उसके बाद में क्या करें, गैस बंद कर दें, इन्हें हल्का सा ठंडा होने दें। हमारे जो मसाले हैं वो हल्का ठंडा हो गया है। उसके बाद में क्या करना है, एक इसके इन्हें ही मिक्सी के बर्तन में डालें और इन्हें पीस ले। दरदरा पीसना है, बहुत ज़्यादा एकदम फाइनली पाउडर नहीं तैयार करना है, हल्का सा दरदरा पीसना है। उससे क्या होता है, इसका जो टेस्ट है ना वो बहुत अच्छा आता है। ये देखिए हमारी जो पाउडर है, पेस्ट है, वो तैयार हो गई है। उसके बाद में हमारी कुकर की एक सीटी आ गई है। इन्हें गैस बंद कर दे और ठंडा होने दे। हमारी जो कुकर है वो ठंडा हो गया है। उसके बाद में क्या करना है, इसमें जो जिमीकंद है वो पक गया है। पका या नहीं आप चेक कर सकते हैं। अगर ये नहीं पका है तो आप क्या करें, फिर से इन्हें कम से कम एक सीटी आने तक पका ले। तो हमारी जो जिमीकंद है ना वो पक गई है। इन्हें निकाल ले। निकालने के बाद में ये देखिए इसी तरह से बाकी के जो जिमीकंद है ना उन्हें भी निकाल ले। निकालने के बाद क्या करना है, इसमें पानी डालना है और इनके जो ऊपर की परत है ना, छिलका, जिसके जैसे कि आलू की जो छिलका रहती है ना, हम किस तरह से बॉईल करने के बाद में निकालते हैं, बिल्कुल उसी तरह से इनकी भी जो छिलका है ना उन्हें निकाल ले। ये देखिए इस तरह से निकाल ले। इसी तरह से बाकी के जो छिलका है ना जिमीकंद की उन्हें भी निकाल ले। ये देखिए मैं सभी जो छिलका है ना जिमीकंद की उन्हें निकाल ली हूँ। उसके बाद में क्या करना है, इनकी पीसेस करना है। चाकू की सहायता से इनकी क्या कर ले, पीसेस कर ले, कट कर ले। ये देखिए इस तरह से छोटे छोटे पीसेस करना है, जैसे हम पनीर के पीसेस करते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से। आप उसे बड़े या छोटे कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से। ये देखिए मैं सारे जो पीसेस है ना जिमीकंद की वो कर ली हूँ। देखिए आप देख सकते हैं कितना सही लग रहा है ये। इस तरह से पीसेस कर ले। उसके बाद में क्या करना है, इनको हमको तलना है। तलने के लिए क्या करें, गैस में कढ़ाई रखें, कढ़ाई को अच्छी तरह से गर्म कर ले। गर्म कढ़ाई में तेल डाले और तेल को भी अच्छी तरह से गर्म कर ले। तेल बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, कम से कम तीन से चार टेबल स्पून के करीब तेल डाले। हमें इसे डीप फ्राई नहीं करना है, बस सैलो फ्राई करना है। तो क्या करें, तेल गर्म हो गया है। गर्म तेल में ये जो हम लोग जिमीकंद है पकाए हैं और पीसेस किए हैं, वो पीसेस को डालें और इन्हें हल्का कम से कम तीन से चार मिनट हाई गैस में भून ले। ये देखिए इस तरह से भूनना है। तीन से चार मिनट हो गया है। ये देखिए हमारे जो जिमीकंद का कलर है ना वो चेंज हो गया है। भूनते वक्त क्या करें, लगातार चम्मच चलाते जाए, नहीं तो आपकी जो जिमीकंद है वो क्या होगी, नीचे में पैन में चिपकने लगेगी। इसलिए क्या करें, लगातार चम्मच चलाते हुए इन्हें पका ले। तो हमारी जो जिमीकंद है वो अच्छी तरह से हम लोग तल लिए हैं। देखिए आप ये देख सकते हैं इसका कलर भी चेंज हो गया है। उसके बाद में क्या करें, इन्हें निकाल ले और इसी कढ़ाई में तेल डाले और तेल को अच्छी तरह से गर्म कर ले। गरम तेल में तेज पत्ता डाले। तेज पत्ता डालने के बाद में इसमें ही ये तीन से चार टमाटर की प्यूरी है, इन्हें डाले और इन्हें कम से कम एक मिनट अच्छी तरह से भून ले। ये देखिए इस तरह से भूनना है। एक मिनट हो गया है। उसके बाद में क्या करना है, इसमें ही स्वादानुसार नमक और हल्दी पाउडर डाले। लाल मिर्च पाउडर तो लाल मिर्च पाउडर पाउडर तो नहीं बोल सकते क्योंकि खड़ी मिर्च हम लोग पहले ही डाले हैं, तो इस वक्त डालने की ज़रूरत नहीं है। तो हल्दी और नमक डालने के बाद में क्या करें, इन्हें फिर से अच्छी तरह से मिक्स करते हुए इन्हें ढक कर कम से कम तीन से चार मिनट अच्छी तरह से पका ले। इन्हें तब तक पकाना है जब तक कि इनका जो तेल है ना वो छूटने ना लगे, तब तक इन्हें पकाना है। तीन से चार मिनट हो गया है। ये देखिए आप देख सकते हैं इसमें से तेल जो है ना वो छूटने लग गया है, मतलब कि हमारे जो मसाले वो अच्छी तरह से पक गया है। उसके बाद में क्या करें, हम लोग जो मसाला तैयार किए थे ना जीरा, लहसुन, अदरक और लाल मिर्च, खड़े लाल मिर्च भुनी हुई, तो वो उनके मसाले जो है ना उन्हें इसमें डालें और सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर ले। ये देखिए इस तरह से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद में इन्हें ढक कर कम से कम दो से तीन मिनट पका ले। ये देखिए हमारे जो मसाले हैं कितनी अच्छी तरह से पकी है, इसका कलर आप देख सकते हैं कितना सही आ रहा है। उसके बाद में क्या करें, ये बहुत सूखा हो गया है तो इसमें थोड़ा सा पानी डालें, कम से कम तीन से चार टेबल स्पून के करीब पानी डालें और फिर से सभी को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए कम से कम एक मिनट पका ले। एक मिनट के बाद में हम लोग जो तल के रखे हैं ना जिमीकंद, उन्हें डालें और अच्छी तरह से सभी को मिक्स कर ले मसाला और जिमीकंद को। मिक्स करने के बाद में इन्हें फिर से ढक कर कम से कम दो से तीन मिनट पका ले। दो से तीन मिनट हम लोग इसलिए पका रहे हैं ताकि जिमीकंद में मसालों का जो फ्लेवर है ना वो बहुत अच्छी तरह से चले जाए, मसाला अच्छी तरह से चले जाए, इसलिए हम लोग इन्हें दो से तीन मिनट पका रहे हैं। दो से तीन मिनट हो गया है। उसके बाद में ढक्कन निकाले और इनमें ज़रूरत के हिसाब से पानी डाले। पानी डालने के बाद में सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर ले। देखिए इस तरह से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद में इन्हें फिर से ढक कर कम से कम तीन से चार मिनट लो मीडियम गैस में पका ले। तीन से चार मिनट हो गया है। ये देखिए हमारी जो सब्जी है कितनी अच्छी तरह से पकी है। अगर आप इसमें कुछ भी खटाई नहीं डाले हो और दही डालना चाहते हो तो क्या करें, जब पानी डाले हैं ना उसके बाद में आप दही डाल सकते हैं, उससे भी इसमें से खुजली जो है ना वो नहीं होगी। तो तीन से चार मिनट हो गया है, गैस बंद कर दे और इन्हें गर्मा गर्म ही सर्व करें। चावल या रोटी के साथ में खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये बिना प्याज की सब्जी है, लेकिन देखकर बिल्कुल नहीं लग रहा है कि ये बिना प्याज की सब्जी होगी करके। इस तरह से बहुत ही टेस्टी मसालेदार सूरन की सब्जी बनाए, खाए। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।